तो हे गाईस कैसे हैं आप सभी होपी को है सब सब बढ़िया होंगे दोस्तो आ गया है संडे वक्तो था है हेस्टेकास के EV का जिसमें के आपके पूछ गए EV से लिटीटेड सभी सवालों के हम अंसर देते हैं और साथे साथ इस अपते की EV News भी है जो कि मैं आप लोगों के सेल किये गए थे यहां दोस्तो पिछले साल वाले सभी इस सेल हुए थे उनको रिकॉल किया गया है जिसमें कि वह इन इस कूटर में कुछ जांच परताल करने वाली है जो कि फिर यह ओफ कोश्ट होगा यानि कि आपको एक भी रूपया यहां नहीं देना होगा बस अपना स सर्विस सेंटर में और वो उसमें कुछ ना कुछ चेक करेंगे और फिर आपका स्कूटर वापीस कर देंगे वहीं दोस्तों आप में से जितने भी लोगों ने इस टाइम पिरेड के दोराना अगर कोई एलेक्र स्कूटर बाई किया है तो आप अपना स्कूटर जरू से सर् प्राइज को इंक्रीज कर दिया है जिसका सबसे बड़ा कारण है इनके अलेक्र स्कूटर की ओवर प्राइज और अब इन्होंने अपने अथर पूर्पूर्टी एपक्स मोडल की प्राइज को बढ़ा दिया है आज से पहले यह लेक्र स्कूटर बढ़कर 1.95 लाक रूपी हो गई है तो यहाँ पर सीथी सीदे कंपनी ने 6,000 रुपीज को इंक्रीज कर दिया है जो कि मेरे कोडिंग काफी ओवर प्राइज हो गया है और भी ज्यादा यह लेक्र स्कूटर क्योंकि इतनी प्राइज में कोई भी इलेक्र स्कूटर बाई नहीं करने वाला और यह दो लाक रुपे से उपर का स्कूटर बन गया है इसमें सबसेड़ी वेगर आभी आपको देहनों को नहीं मिलेगी नेक्ट न्यूज की बात करें तो दोस्तों एंपियर कंपनी ने अभी लास्ट मन्त ही अपना एंपियर नेक्सस एलेक्र स्कूटर को लॉंच किया था और यह जो delivery है वो आप company ने start कर दी है 5 जून World Environment Day के मौके पर company ने इसके delivery start कर दी है जो कि सबसे पहले delivery बैंगलूर से start की गई है बाकी जैसे कि आप सबी को पता है कि phase wise इनकी अलगलग city में आप delivery start होने वाली है तो दिरी दिरी करके आपकी city में भी इसकी delivery start हो जाएगी अगर आप आपने इस electric scooter को book किया हूँ है तो व्यज़े दोस्तों Ampere की इसकी नए Inexus electric scooter के बारे में आपको नहीं बता तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह 3 kWh LFP chemistry वाला scooter है जो की 136 kWh के IDC range निकल कर देगा जिसको चार्ज करने के लिए 3R 22 मिनट का टाइम लगेगा और इस scooter में 4 kWh की peak power वाले motor का इस्तमाल किया है जिससे की यह scooter 93 km पर आर की top speed निकल कर देगा बाके इसमें आपको 12 इंच के लोई विल, 7 इंच के TFT, touch screen, display, navigation वाई करते हैं तो Vida V1 plus electric scooter पर 20,000 रुपीज तक का minimum और maximum 40,000 रुपीज तक का discount दिया जा रहा है 20,000 का discount आपको direct मिल जाएगा और बाकी के जो discount है वो अलग-लग bank के offer के through आपको देखनों को मिलेंगे तो overall यहाँ पर काफी अच्छा discount and offer देखनों को मिल रहा है और यह scooter एक लाख रुपे से कम कीमित में आपको देखनों को मिल जाता है जो कि 80-90 km के आसपास में आपको range wrinkle कर दे देगा बाकी दोस्तों बजाच company ने भी अपना एक नया electric scooter अभी launch किया है जिसका नाम है बजाच चेतक 2901 जिया दोस्तों यह किसी flight का number लग रहा है बट यहाँ पर company ने इस electric scooter को काफी ज़धा affordable price में launch किया है यह सिर्फ 95,000 रुपीज की price में आपको देखने को मिलेगा जिसमें कि आपको 5 किलोर option देखने को मिल जाते हैं और जो इसके IDC range है वो 126 km के आसपास में है जो कि actual condition में कितनी range निकालेगा यह तो इसके आने के बाद ही पता चलेगा आपके इस scooter के ऊपर हमने ओलरी एक full detail में वीडियो किया हुआ है तो वो वीडियो आप जरू से check out करना लिंक आपको उपर card में या आप नीचे description में मिल जाएगा तो यह तो होगी दोस्तों इस सब्सक्राइब कि आपके EU news ना अब आज आते हैं आपके फुच गए वीस इलिटेड सभी सवालों पर तो सबसे पहले यहाँ पर कमेंट लेते हैं आपर हरी दर्शन फूचते हैं मैंने scooter hyper में 70 km चलाया reduce performance current switch mode आ गया है normal mode पे फिर कोई mode ही चेंज नहीं हो रहा है तो भाई दोस्तों यहाँ पर अपना कोई भी electric scooter हुआ वो hyper mode या फिर sport mode में आप continue चलाओंगे काफी देर तक और especially Ola के साथ में यह condition जादा है कि जादा देर तक आप hyper mode में या फिर sport mode में नहीं चला सकते हैं और जिस हिसाब से अभी weather हो रखा है आसपास का या इंडिया का उस हिसाब से sport mode में और hyper mode में अगर आप अपना scooter ना चलाएं तो जादा better है उसके बाद में जो आपका mode switch करने वाला जो है ना वो यहाँ पर अटक जाएगा कई बार तो यह eco mode पर ही अटक जाता है तो जब तक आपका scooter ठड़ना नहीं होगा motor और battery का temperature डाउन नहीं होगा जब तक यह switch नहीं होगा और फिर शायचे आपको customer के air पर भी call करना पड़ सकता है क्योंकि mode ना फिर switch नहीं होता है और वो वहाँ पर अटक जाता है तो यह problem ओला scooter में अभी देखने को मिल रही है next comment लेते हैं आपर पूछा है sir मेरा अभी तक मुवS4 नहीं मिला है तो भाई ऐसे काफी सारे लोग है जिनको अभी तक मुवS4 नहीं मिला है क्या problem है कौन से batch का आपका इलेक्टर स्कूटर था तो यह सब चीज़े आप एक बर clear करो कुष्टमे के अर पर जरूर से आपका मुवS4 मिल जाएगा नेक्स्ट यहाँ पर एक कमने लेते हैं जो ओला स्कूटर की जो फाइर इंस इडिएंट हमें देखनों को मिलाता ना उसके ओपन यहाँ पर कमेंट दिया है भाई ने बाई आप पबलिक इतनी गर्मी में ओरनाइट चार्ज करके गर्मी में चलाएगा तो होगा ही ना सेफ नेक्स्ट कमेंट लेते हैं आपर पूछा है भाई कोई भी मतलेना बहुत घटी है सर्विस है बोलेगा सेल टाइम पर वरेंटे के लिए बाद में कमपनी नहीं दे रही है सबसे घटी आ उकिनावा प्रीज कोई नहीं लेना मतलेना पस्ता रहा हूं तो काफी सारे लोग य लिखेंगे तो टोप 10 की लिस्ट से बाहर हो चुकी है यानि कि इनकी सेल पा हर मन्त बहुती कम होती जा रही है तो उकिनावा के जितने भी रेक्टर स्कूटर है या फिर अगर कोई भी आप बाई करने का सोच नहीं तो पूरी तरगे से पूछता और जात परताल करकर ही ब है बट वह हम पर जो ओले स्कूटर का रिजिस्ट्रेशन आटियों में नहीं होता जिस वज़े से आपको आपको स्कूटर की डिलीवरी भी लेट हो जाती है और कई बार आपका जो रिजिस्ट्रेशन है वह भी नहीं हो पता जिसके वज़े से आपको स्कूटर भी नहीं मि हुआ है बट मेरे इस आप से जुलाई के एंड तक या जुलाई में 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 इसका जो रोल आउट है ना वो होना स्टार्ट हो जाएगा तो यह वे दोस्तों इस अपत है कि आपके पुछेगा यह भी से लिटेटर सवाल और इवी न्यूज होप यह वीडियो आप लोगो को ज